राजधानी भोपाल से चिकित्सा शिक्षा मंत्री विश्वास सारंग का बयान सामने आया है, जहां उन्होंने कांग्रेस के घर घर चलो अभियान पर कहा कि इनका अभियान केवल पेपर और मीडिया में बने रहने के लिए सीमित है। तो वहीं मध्य प्रदेश में पिछले चौबीस घंटे में आए कोरोना केस की जानकारी दी।
घंटे में <clears throat> corona के हमने इकहत्तर हजार टेस्ट किए हैं, लग, जिसमें लगभग छह हजार दो सौ तैंतालीस पॉजिटिव केस आए हैं। और मध्य प्रदेश में एक्टिव मरीज लगभग छप्पन हजार हैं। लगातार हमारी टेस्टिंग चल रही है, कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग चल रही है। संतोषजनक यही है कि हॉस्पिटलाइजेशन केवल एक से दो परसेंट ही है और इसीलिए हमने ये निर्णय लिया है कि आज से स्कूल पुनः शुरू हो रहे हैं। क्लासेस ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों ही रहेंगी। सभी विशेषज्ञों से विचार विमर्श करके ही स्कूल शुरू करने की का निर्णय लिया गया है। पंद्रह से अठारह साल के बच्चों का सेकंड डोज भी शुरू हो चुका है और हर तरह से कोरोना की रोकथाम के लिए हम काम कर रहे हैं। ये जरूर है कि हम सबको पूरी तरह कोरोना प्रोटोकॉल का ध्यान रखना चाहिए। यही
अभियान की शुरुआत करी है। बीजेपी के पैंसठ हजार जो बूथ हैं उन पर अब कांग्रेस की नजर है।
अब देखिए, कांग्रेस के कोई भी अभियान केवल और केवल पेपर और मीडिया तक सीमित रहते हैं। जमीन पर कांग्रेस का कोई संगठन नहीं है। मुख्य मुद्दा तो यह है कि जब इस अभियान की घोषणा की गई थी तो कहा गया था कि कांग्रेस के सभी वरिष्ठ नेता घर घर जाएंगे। आप बता दीजिए कि एक भी कोई वरिष्ठ नेता घर घर जा रहा हो। अब जिस पार्टी को जनता ने ही घर बिठा दिया हो वो क्या घर घर जाकर अभियान की शुरुआत करेगी और उसको सफल बनाएगी? ये केवल और केवल ढकोसला है, राजनीतिक प्रपंच है।
कितनी उम्मीद है?
देखिए, बजट तो मोदी जी की सरकार का बजट तो आर्थिक अनुशासन का ही रहता है, अच्छा रहेगा।
सर आज से।
भोपाल से उमेश यादव की रिपोर्ट।